अस्सलाम this is Bilal videowaliSarkar। भाई आज की इस वीडियो के अंदर एक और पाकिस्तानी मोबाइल फोन जो है वो मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूं। भाई रिसेंटली हमने ये देखा है कि पाकिस्तानी मोबाइल कंपनीज हमारे सामने आ रही हैं और केस इन पॉइंट जो सबसे बड़ा नाम हमारे सामने आ रहा है वो Sparx है। Sparx एक ऐसी कंपनी है जो कि प्योरली पाकिस्तानी है। कुछ मिसकंसेप्शंस हैं जो कि आज इस वीडियो के अंदर मैं क्लियर करना चाहूंगा। पहली बात तो यह है कि जब मैं कहता हूं कि एक कंपनी पाकिस्तानी है तो लोग मुझे अक्सर औकात ना किसी मॉडल के नीचे टैग करके कहते हैं कि देखो भाई ये मॉडल तो इंडिया में भी चल रहा है, देखो ये मॉडल तो चाइना के अंदर भी चल रहा है। You have to understand कि जब भी कोई बंदा आजकल मोबाइल फोन की कंपनी बनाता है तो वो एक डिजाइनर के पास जाता है, उससे जो मॉडल का डिजाइन है वो खरीदता है, प्रोसेसर खरीदता है, बाकी चीजें खरीदता है और मोबाइल फोन बना दिया जाता है। जिसका मतलब यह है कि अगर आपको कोई डिजाइन किसी और मोबाइल फोन के ऊपर देखने को मिल रहा है तो हो सकता है कि दोनों सेम डिजाइनर से ही चैसी लेकर आए। ये ऐसे ही है जिस तरह जापानीज के अंदर हम देखते हैं कि जापानीज गाड़ी में सेम डिजाइन में हमें डाइहात्सु की गाड़ी भी देखने को मिल रही होती है और मीरा भी आ रही होती है, तो वो इस तरह की चीजें जो है ना वो चल रही होती हैं। प्लियो के नाम से भी सेम बॉडी आ रही होती है। तो कहने का मकसद ये है कि बॉडी सेम होती है, इंटरनल्स का फर्क होता है। जब मैं कहता हूं कि ये ब्रांड मुकम्मल तौर पर पाकिस्तानी है तो what I mean is कि Sparx नाम का कोई भी और ब्रांड नहीं है पूरी दुनिया में। ये पाकिस्तानी ब्रांड है जो कि पाकिस्तान के अंदर लॉन्च हुआ है और रिसेंटली, बल्कि रिसेंटली नहीं, इस वीडियो के अंदर एक ऐसा फोन आपको दिखाने वाला हूं जो कि अंडर थर्टी थाउजेंड रुपीज, मैं डॉलर्स कहने लगा था, अंडर थर्टी थाउजेंड रुपीज आपको इतनी मजेदार स्पेसिफिकेशंस प्रोवाइड कर रहा है कि काफी ज्यादा लोगों की रिक्वायरमेंट ये फोन पूरी कर देगा। इस मोबाइल फोन का नाम है Sparx Neo X। बॉक्स जो है वो आप देख सकते हैं काफी बड़े साइज का बनाया गया है। इसके दोनों साइड पर इसकी जो हाईलाइट्स हैं वो मेंशन की गई हैं। 50 मेगापिक्सल एआई क्वाड कैमरा जो है वो मेंशन किया गया है। यहां पर मैं ये बात बता दूं कि ये इकलौता मोबाइल फोन है जो कि तीस हजार से नीचे 50 मेगापिक्सल का कैमरा लेकर आ रहा है। चार जीबी रैम है, चौसठ जीबी की इंटरनल स्टोरेज है, पांच हजार एम ए एच की बैटरी है। फास्ट चार्जिंग को मेंशन तो किया गया है, देखते हैं कि फास्ट चार्जिंग का मतलब क्या है। आ, इसके अलावा यहां पर अगर आप देखते हैं तो मीडियाटेक का हीलियो g37 का प्रोसेसर है। एक क्रिटिसिज्म जो कि हमने रिसेंट टाइम में देखा है काफी फोन्स के साथ वो ये है कि उनके अंदर यूनिसॉक का चिपसेट आता है। ऑल्दो यूनिसॉक के चिप्स भी अब काफी ज्यादा बेहतर हो रहे हैं, बट यहाँ पर मीडियाटेक का चिपसेट लगाया गया है। साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर है, एल टी ई है और उसके अलावा स्लीक डिजाइन को मेंशन किया गया है। मेरी टीम इसको बी रोल्स के लिए ऑलरेडी ओपन कर चुकी है और उन्होंने मुझे सिर्फ इतना बताया है कि बिलाल भाई आप इस फोन को देखेंगे तो आपको सरप्राइज मिलेगा। तो मुझे नहीं पता कि वो सरप्राइज क्या है, खोल के देख लेते हैं भाई। ओके, देखने में तो इंसानों वाला नॉर्मल फ़ोन ही लग रहा है भाई। और यहाँ पर इसका अगर मैं प्लास्टिक रिमूव करूँ तो अगेन वही हाईलाइट जो है वो दोबारा मेंशन की गई हैं। स्क्रीन प्रोटेक्टर आपको प्री अप्लाइड देखने को मिलता है और जैसे मैं बता चुका हूँ कि मेरी टीम इसको टेस्ट कर चुकी है। Mobile phone slightly on the thicker side है। ओ, इस मोबाइल फोन का जो डिज़ाइन है वो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग डिज़ाइन है I would say.
It looks like के अगर आप कोई मिड रेंज फ़ोन की बैक और S21 ultra की बैक को मिलाएं तो जो चीज़ बनेगी और उसको थोड़ा सा आप ऐसे बना दें कि वो हाथ में ज़रा अच्छी फील दे, भाई ये वो डिज़ाइन बन जाएगा। और ऑनेस्टली स्पीकिंग मुझे ये बात बहुत पसंद आई है कि ये जो डिज़ाइन है यूनिक भी लगता है क्योंकि इसका जो कलर है वो बहुत ज़्यादा यूनिक है। ये कॉपर और मरून टाइप का कलर है। बैक पर आप देख सकते हैं क्वाड कैमरा सेटअप, यानी कि चार कैमरे लगाए हुए हैं, इनको भी हम देख लेंगे। ऊपर वाली साइड खाली है और नीचे वाली साइड पर टाइप सी की पोर्ट और हेडफोन जैक अवेलेबल और स्पीकर ग्रिल आपको देखने को मिल जाती है। साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर है और इस साइड पर सिम स्लॉट है। डिज़ाइन जो है वो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है इस फोन का। बॉक्स के अंदर फर्दर आपको क्या देखने को मिल जाता है भाई, बॉक्स के अंदर फर्दर आपको देखने को मिल जाता है ये सिलिकॉन केस। ओके, ये सिलिकॉन है क्या है? Very interesting material. Like ये दिखने में सिलिकॉन लग रहा है लेकिन ये हार्ड प्लास्टिक है और उसकी बड़ी ही पतली लेयर है। तो हमें हार्ड प्लास्टिक में यूजुअली बम्पर्स देखने को मिलते हैं, ये हार्ड प्लास्टिक में इनने पूरा केस ही बना दिया है जो कि इसको बड़ी इंटरेस्टिंग लुक प्रोवाइड करेगा। आपकी जो बैक की शेप है वो कैसी हो जाएगी इसके बाद? ओके, ये कुछ इस तरह की लुक प्रोवाइड कर रहा है। आ, आप देख सकते हैं बैक की जो शेप है वो वैसी ही रहेगी, बट जो कलर है आ, वो इसके अंदर से उतना ज़्यादा वाज़ेह तौर पर बाहर नहीं आ रहा। तो अगर आपने अपना कलर शो करना है तो आपने बेसिकली जो आ, कवर है वो नहीं लगाना, अगर आप ये कलर जो है वो दिखाना चाहते हैं। फर्दर इन द बॉक्स आपको आपका पेपर वर्क देखने को मिल जाता है। ये ऑफिशियली पाकिस्तान के अंदर, ऑफिशियली क्या मैं कहूँगा, पाकिस्तानी ब्रांड है तो भाई पीटी अप्रूवल का तो कोई मसला आने नहीं वाला। यहाँ पर आपको जो केबल देखने को मिलती है वो यूएसबी सी वाली केबल है और उसके अलावा आपको एक सिम इजेक्शन पिन देखने को मिल जाती है। And finally you have your charger. Charger को देख लेते हैं भाई, चार्जर की क्या सिचुएशन है। फास्ट चार्जिंग मेंशन तो किया हुआ था। ओ, इस मोबाइल फोन के अंदर 18 वॉट की चार्जिंग दी गई है, which is a great thing. और 18 वॉट की चार्जिंग टाइप सी में दी गई है, जिसका मतलब ये है कि आप आफ्टर मार्केट चार्जर्स भी अगर लगाएंगे तो ये फास्ट चार्जिंग प्रॉपर प्रोवाइड कर देगा, जो बहुत बड़ी बात है। उसकी रीजन ये है कि ये मोबाइल फोन अंडर 30,000 आ रहा है। और बिफोर मूविंग फॉरवर्ड मैं ये बात करना चाहूंगा, और ये बात मैं सिर्फ Sparx के लिए नहीं कह रहा, दो से तीन ब्रांड्स हैं जो कि इस पॉइंट पे बहुत ज़्यादा अग्रेसिव प्राइसिंग कर रहे हैं और उसकी वजह से जो बड़े ब्रांड्स हैं उनको अब अपनी प्राइसिंग दोबारा सोचनी पड़ रही है और ये बहुत बड़ी बात है। उसकी रीज़न ये है कि हम देख रहे थे कि कुछ जो नोन ब्रांड्स हैं ना, मैं किसी का नाम नहीं ले रहा वरना वो कहेंगे भाई आप हमारी मुफ्त की बेइज्जती करते रहते हैं, लेकिन आप लोगों को समझ आ गई है मैं किनकी बात कर रहा हूँ। ये जो बड़े नोन ब्रांड्स हैं ना, जो अपने आप को कहते हैं कि भाई हम तो इंटरनेशनल हैं और हम तो ये हैं और वो हैं, वो प्राइसिंग ऐसे कर रहे थे कि भाई लोगों का हराम का पैसा है ऑनेस्टली स्पीकिंग। और मुझे गुस्सा भी आया, अगर आप मेरी पिछली वीडियो देखें तो तीन चार ब्रांड्स हैं जिनकी मैंने काफ़ी बजाई है, क्योंकि भाई बात यह है, मुझे पता है कि किसी बंदे के लिए बीस हज़ार या तीस हज़ार कमाना भी कितना मुश्किल है। यहाँ पर लोगों की जो मंथली सैलरी है वो चालीस हज़ार के करीब होती है, उसमें से पैसे निकालना और फ़ोन लेना एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ होती है। और कंपनी अस्सी हज़ार का फ़ोन लॉन्च कर रही है जिसमें चार जी बी रैम है, छः जी बी रैम है, तो यार वो चीज़ मुझे बड़ी ऑफ लग रही थी। बट फाइनली तीन चार ब्रांड्स, ये अकेला Sparx नहीं है, तीन चार ब्रांड्स ने मिलके उनकी अच्छी जो है ना हालत ख़राब की है। यहाँ पर Sparx के अंदर आपको जो सॉफ्टवेयर देखने को मिलता है, अगर आप उसको देखेंगे तो एक चीज़ जो मैंने लास्ट टाइम भी बताई थी वो ये है कि इसके अंदर आपको गूगल का जो स्टॉक एंड्रॉइड है वो वाली लुक देखने को मिल रही है, जिसकी वजह से ये देखने में काफी हद तक जो पिक्सल टाइप की लुक है वो प्रोवाइड करता है, जो कि एक बड़ी बात है। उसकी रीजन ये है कि यहाँ पर उन्होंने कोई अपना ड्रामा लगाने की कोशिश नहीं की और ये बड़ी अच्छी चीज़ है क्योंकि हम लोग डिजाइनिंग में उतने अच्छे नहीं हैं, पाकिस्तानी डिजाइनिंग में उतने अच्छे नहीं हैं। तो उन्होंने कहा है कि भाई जो गूगल का स्टॉक एंड्रॉइड है हम उसी के साथ जाएंगे और उसकी वजह से ये बहुत ज़्यादा मॉडर्न लुक भी जो है वो प्रोवाइड कर रहा है। यहाँ पर मोबाइल फ़ोन की हम जो ऑप्शंस है उसके अंदर चले जाते हैं एंड आप देख सकते हैं यहाँ पर जो एंड्रॉयड का वर्जन दिया गया है वो भी एंड्रॉयड 13 है, जो कि इस टाइम एंड्रॉयड का लेटेस्ट वर्जन है। तो तीस हज़ार से नीचे का फ़ोन है ये और इसके अंदर आप देख सकते हैं कि एंड्रॉयड का लेटेस्ट वर्जन आ रहा है, यूएसबी टाइप सी आ रही है। इंटरनल्स की अगर आप बात करते हैं तो यहाँ पर मीडियाटेक का हीलियो g37 का चिपसेट लगाया गया है और उसकी अगर आप परफॉर्मेंस की बात करते हैं तो हमने यहाँ पर टेस्ट आउट की है एंड टू टू के ऊपर ये तकरीबन एक लाख साठ हज़ार का स्कोर प्रोवाइड करता है, विच बेसिकली मींस कि अगर आप डे टू डे टास्क की बात करते हैं तो आपको इस मोबाइल फोन पे कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली। गेमिंग की अगर आप बात करते हैं तो मैं ये कहूंगा पबजी इसके ऊपर चल जाती है, स्मूथ और बैलेंस के ऊपर मीडियम फ्रेम रेट है, विच बेसिकली मींस कि गेमिंग डिवाइस नहीं इसको मैं कह सकता, बट आप इस पे गेमिंग कर सकते हैं। एंड फ्रैंकली स्पीकिंग जो चीज़ इस मोबाइल फोन की सबसे ज़्यादा यूनिक है वो अगेन इसकी प्राइस टैग है, ये अंडर थर्टी थाउजेंड है, which is again like मैं परेशान हूं इस फोन के प्राइसिंग के देख के। आ, इसके अलावा यहाँ पर जो डिस्प्ले लगाया गया है सेवन ट्वेंटी पी रेजोल्यूशन का डिस्प्ले है और इस डिस्प्ले के अंदर आपको 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट भी देखने को मिल जाता है। तो ये mobile phone high refresh rate वाले डिस्प्ले के साथ आता है। अगेन छोटी छोटी चीजें हैं जिन पे फोकस किया गया है और उसकी वजह से ये मोबाइल फोन काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग बन जाता है। कैमरा जो कि इस मोबाइल फोन की मेन हाईलाइट है, जो कि इस मोबाइल फोन का I would say कि इंपॉर्टेंट फीचर है, उसको जरा देख लेते हैं। फ्रंट कैमरा की अगर आप बात करते हैं तो यहाँ पर आठ मेगापिक्सल का कैमरा दिया गया है और मैं एच डी आर को ऑन करके भी तस्वीरें दो तीन खींच लेता हूँ भाई, ताकि हम बेहतर तरीके से जो पिक्चर्स है ना वो ले सकें। ये तस्वीर जो कि इस टाइम आप सब अपने सामने देख रहे हैं ये एच डी आर के थ्रू ली गई है और आप देख सकते हैं कि फेस के ऊपर थोड़े बहुत जो कलर्स हैं वो वापस आ गए हैं। ऑन the other hand अगर आप नॉर्मल तस्वीर की बात करते हैं वो थोड़ा सा वाइट लुक प्रोवाइड कर रही है। मुझे ये लगता है कि पाकिस्तानी मार्केट में नॉर्मल एच डी आर मोड के बगैर वाली जो इमेजेस हैं वो ज़्यादा लोगों को पसंद आने वाली हैं, क्योंकि लोगों को ज़रा गोरा गोरा जो रंग है वो पसंद आता है। ये हमारे भाई हैं बासित भाई, इनकी कुछ तस्वीरें आप देखें, ये बैक कैमरा से ली गई तस्वीरें हैं। और 50 मेगापिक्सल का जो मेन कैमरा है उसके बारे में मैं ये कहना चाहूँगा कि अगर आप बात करते हैं 50 मेगापिक्सल्स की तो 50 मेगापिक्सल एक ऐसी रेंज बन जाती है कि आप सोचते हैं कि भाई मैंने तो 2 लाख के फ़ोन में भी 50 मेगापिक्सल देखा है, तो ये उस लिहाज से वो वाली डायनामिक रेंज तो आपको प्रोवाइड नहीं कर सकता, क्योंकि ऑब्वियसली 50 मेगापिक्सल कैमरा के साथ प्रोसेसिंग और वो चीज़ें भी चाहिए। बट अगर आप बात करते हैं रेजोल्यूशन की तो फ्रंट और बैक दोनों की ही रेजोल्यूशन काफ़ी अच्छी है। एंड then again यार ये तीस हज़ार रुपये का मोबाइल फोन है, हम देखो जो चीज़ें डिस्कस कर रहे हैं ये यूजुअली डिस्कस करने में ही नहीं आती तीस हज़ार में। वीडियो की अगर आप बात करते हैं तो फ्रंट और बैक दोनों के अंदर ही आपको 1080p video recording की ऑप्शन मिल जाती है। एक प्रोफेशनल मोड के नाम से मोड दिया गया है जिसमें चीजें थोड़ी सी कंट्रोल्ड है। पोर्ट्रेट मोड इस मोबाइल फोन में अवेलेबल है और इसके अंदर नाइट मोड की फैसिलिटी भी अवेलेबल है, लेकिन पोर्ट्रेट फ्रंट और बैक दोनों में काम करता है। नाइट मोड सिर्फ बैक कैमरा के लिए अवेलेबल है।
और अगर आप बात करते हैं बाकी लेंसेज की तो इनके अंदर एक आपको मैक्रो सेंसर मिल जाता है, यानी कि फुल चीज़ों के अंदर जाके जूम करने के लिए। एक आपका डेप्थ सेंसर है और एक सेंसर में ये कहूंगा कि भाई एस्थेटिक को पूरा करने के लिए लगाया गया है। बेसिकली अकॉर्डिंग टू Sparx ये जो कैमरा है ये कलर्स के लिए लगाया गया है, बट मुझे ये बात लग रही है कि एस्थेटिक्स को पूरा करने के लिए उन्होंने एक सेंसर और लगा दिया। यहाँ पर सेंसर ज़रूर मौजूद है, तो ऐसे नहीं है कि ये सिर्फ डिज़ाइन हो, सेंसर यहाँ पर मौजूद है, लेकिन वो उनके अपने एल्गोरिदम में किस तरह से यूज़ होता है उसके बारे में हमें एग्जैक्ट नॉलेज जो है वो यहाँ पर अवेलेबल नहीं है। साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर भी ठीक स्पीड प्रोवाइड कर देता है और यहाँ पर पाँच हज़ार एम ए एच की बैटरी के साथ अठारह वॉट की चार्जिंग दी गई है। तो all in all I would say कि अगर आप तीस हज़ार के प्राइस टैग को दिमाग में रखते हैं तो this is actually a device जो कि मैं रिकमेंड कर सकता हूँ। और then again एक पाकिस्तानी ब्रांड की तरफ से ये डिवाइस है तो उसके कुछ खास एडवांटेजेस भी हैं, जैसे आपको पीटीए वगैरह के मसले नहीं है, वारंटी लोकल है और वो वाली सारी चीज़ें आ जाती हैं। I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। इस फोन के रिलेटेड आपके क्या ओपिनियंस हैं मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। Sparx के रिलेटेड आपके क्या ओपिनियंस हैं वो भी ज़रा मुझे बता दीजिएगा। इस वीडियो में इतना ही। This is Bilal signing off. अल्लाह हाफिज़।